Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, हम क्लास 11 फिजिक्स का नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, gravitation. Okay, so what is gravitation? Gravitation एक टाइप का फोर्स होता है। ओके, फोर्स का एक टाइप है जिसको हम कहते हैं ग्रेविटेशन फोर्स। इसे ग्रेविटेशन फोर्स कहते हैं या इसे ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। ये किन के बीच में लगता है? ये दो ऐसी बॉडी के बीच में लगता है जिनका कुछ मास होता है। पहली बॉडी का मास m1 है, ये दूसरी बॉडी का मास अगर m2 है, तो इन दोनों के बीच में एक इंटरेक्शन फोर्स लगेगा। और ख़ास बात यह है कि यही एक ऐसा फोर्स है जो अट्रैक्टिव नेचर का होता है, मतलब ग्रेविटेशन फोर्स कभी रिपल्सिव होता ही नहीं है, ये अट्रैक्टिव नेचर का होता है। क्लियर? तो what is gravitation? Gravitation force है। कैसा फोर्स है बेटा ये? एक मतलब नेचुरल नेचर वाला फोर्स है जो हर जगह पाया जाता है, है ना? तो ये फंडामेंटल फोर्सेस की कैटेगरी में आता है। किसकी कैटेगरी में आता है बेटा? जी हाँ, तो ये फंडामेंटल फोर्सेस की कैटेगरी में आता है, ठीक है। और ये जैसे अब हमारे पास फोर्स होते हैं न्यूक्लियर फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स, तो न्यूक्लियर फोर्स बड़ा होता है, ग्रेविटेशन फोर्स छोटा होता है उससे, ठीक है ना। तो कुछ फंडामेंटल फोर्सेस हैं, उनमें से ये एक फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स। चलिए तो ग्रेविटेशन के बारे में पढ़ते हैं। तो ग्रेविटेशन को स्टार्ट करने में सबसे पहले हमारा आता है न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। दो बॉडी के बीच में फोर्स कितना लगता है इसके बारे में सबसे पहले बताया साइंटिस्ट आइजैक न्यूटन ने। उन्होंने जो बताया कि अगर कोई भी दो बॉडी जिनके मास सपोज एक का m1 है और एक का m2 है, तो इनके सेंटर को ज्वाइन करने वाली लाइन के अक्रॉस एक फोर्स लगेगा, मतलब centre to centre, centre to centre. तो ये देखिए सेंटर टू सेंटर एक फोर्स लगेगा, तो ये फोर्स सेंटर को ज्वाइन करने वाली लाइन के अक्रॉस लग रहा है, तो इसलिए इस फोर्स को सेंट्रल फोर्स बोला गया। मतलब याद रखिएगा ये कहाँ पे लगता है ये फोर्स? बॉडी के सेंटर को ज्वाइन करने वाली लाइन के अलोंग। अगर ये बॉडी वन है, ये बॉडी टू है, तो बॉडी वन जो है टू को खींचेगी और ये फोर्स बनेगा force on body two due one.
और बॉडी टू वन को अपनी तरफ कुछ खींचेगी, so this will be force on body one because of two. और दोनों फोर्सेस डायरेक्शन में तो अलग-अलग होंगे, एक इधर लग रहा है एक उधर लग रहा है, मगर अमाउंट वाइज इक्वल होंगे। मतलब एफ टू वन वेक्टर का magnitude is equals to F one two vector का मैग्नीट्यूड। देखिए मैंने यहाँ पे वेक्टर नहीं लगाया है, इसका मतलब मैं मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ। दोनों फोर्सेस के मैग्नीट्यूड आपस में क्या है, इक्वल हैं। बट यदि वेक्टर सेंस में बात करूँ मैं तो एफ वन टू और एफ टू वन एक दूसरे के नेगेटिव हैं, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो इक्वल है मगर डायरेक्शन अलग-अलग है। क्लियर कि not clear? हाँ, तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये आपने कब पढ़ा था? ये जब आपने न्यूटन्स थर्ड लॉ पढ़ा था तब भी मैंने आपको बताया था, याद है आपको? हाँ, मतलब कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो एक न्यूटोनियन फोर्स है, क्योंकि ये न्यूटन के लॉ को फॉलो कर रहा है। तो कई बार सवाल आता है कि ग्रेविटेशन फोर्स कैसा फोर्स है, तो याद रखिएगा कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, gravitational force is a type of, type of Newtonian force, Newtonian force, हाँ, क्योंकि ये न्यूटन के लॉ को फॉलो करता है इसलिए यह एक न्यूटोनियन फोर्स है। तो हमारी बात चली थी कहाँ से कि दोनों बॉडी के बीच में लगने वाला फोर्स, ये जो फोर्सेस होते हैं दोनों बॉडी के बीच में लगते हैं। अभी आपने देखा कि चाहे एफ वन टू हो चाहे वो एफ टू वन हो, मैग्नीट्यूड वाइज दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं। अब मैं इसको मान लेता हूँ फोर्स एफ। तो क्या कहा न्यूटन साहब ने? न्यूटन साहब ने यह कहा कि अगर आपके पास में दो बॉडी हैं, ये देखिए, it states that every body in the universe attract every other body with a force which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of distance between them. मतलब यूनिवर्स में कोई भी दो बॉडी हैं, तो यूनिवर्स में कोई भी दो बॉडी हैं, वो दो बॉडी हमेशा दूसरी बॉडी को अट्रैक्ट करेगी। तो ये बॉडी इधर की तरफ अट्रैक्ट हो रही है और ये इधर की तरफ अट्रैक्ट हो रही है, दोनों में इक्वल अमाउंट ऑफ फोर्स लगेगा मैग्नीट्यूड वाइज। सो इसमें भी एफ लग रहा है, इसमें भी एफ लग रहा है। सो क्या बताया गया? बताया ये गया कि दोनों बॉडीज के बीच में लगने वाला फोर्स एफ उनके प्रोडक्ट ऑफ मास के प्रोपोर्शनल होता है। So F is proportional to M one M two. Second, F is inversely proportional to square of distance between them. मतलब दोनों बॉडी के जो डिस्टेंस है, अब यदि बॉडी बड़ी-बड़ी है तो आप इनके सेंटर से सेंटर की डिस्टेंस ले लेंगे। ओके, सो ये बन जाएगा आर।
ठीक है, तो आपका F is inversely proportional to R square, this is second law. बेटा ऐसा कोई भी फोर्स जो कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल में स्क्वायर को फॉलो करता है, इस लॉ को बोलते हैं हम inverse square law. This law is called inverse square law. जी हाँ, तो आपसे बोला जाए कि न्यूटन का जो फोर्स है, न्यूटन का जो लॉ है वो कैसा लॉ है? So this is inverse square law, क्योंकि इसमें जो लगने वाला फोर्स है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर के स्क्वायर है। जी हाँ, तो इसको हम बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। तो ये कहलाता है इनवर्स स्क्वायर लॉ। यदि हम दोनों को मर्ज कर दें बेटा, तो एफ दोनों को मर्ज कर दें, किन दोनों को? Equation number one and two. So first equation मेरे पास है F is proportional to M one M two, F is inversely proportional to R का स्क्वायर। यदि मैं दोनों को मर्ज कर देता हूँ वन एंड टू को, सो बन जाएगा F is proportional to M one M two by R square. याद रखिएगा यहाँ पे मैं मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, डायरेक्शन की बात अभी नहीं हो रही है। डायरेक्शन के लिए मैं अलग से वेक्टर लॉ डिराइव करूंगा, अभी हम इसका स्केलर फॉर्म डिराइव कर रहे हैं। प्रोपोर्शनल कांस्टेंट हटता है बेटा, तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आता है, दिस इज कैपिटल जी, और M one M two by R square. Capital G जो है इसे हम बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। जी हाँ, ये कहलाता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। ठीक है ना, ये ये यूनिवर्स के लिए सेम है, मतलब इसकी वैल्यू किसी प्लैनेट में चले जाओ बदलती नहीं है। ये यूनिवर्स का कांस्टेंट है इसलिए यहाँ पे सेम रहेगा। So G M one M two upon R square, R square, ये हो गया दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स, दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में लगने वाला फोर्स। अब यदि यहाँ से हम जी की यूनिट बनाना चाहें तो जी की यूनिट भी बना सकते हैं। देखिए यदि हम जी की यूनिट बनाना चाहें तो मैं लिख सकता हूँ यूनिट ऑफ जी। तो यूनिट ऑफ जी के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, F R square equal to G M one M two. अब मैं जी को यदि रोक लूँ तो क्या हो जाएगा, F R square upon M one M two. Clear. F की यूनिट होती है न्यूटन और जी की यूनिट होती, सॉरी आर स्क्वायर यानी कि मीटर स्क्वायर, और मास वन भी किलोग्राम है, मास टू भी किलोग्राम है, तो ये हो जाएगा किलोग्राम स्क्वायर। तो जी की यूनिट हो जाएगी है ना newton metre square per kilogram square. अब जी की न्यूमेरिकल वैल्यू आप याद कर लीजिए, या ना भी याद करें तो क्वेश्चन में दी रहेगी। जी की न्यूमेरिकल वैल्यू 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन, ठीक है ना। तो G equals to six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, यूनिट भी आ चुकी है, newton metre square plus K G per K G square. So this is unit of G, ये यूनिट ऑफ जी है। डायमेंशन फार्मूला भी I hope आप निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपके पास यूनिट आ चुकी है।
ठीक है, तो बन जाएगा आपसे। ओके, सो ये आपके पास डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जी के लिए कुछ बातें लिखी हुई हैं। The value of G is same throughout the universe, मतलब ये यूनिवर्स पे डिपेंड करती है, किसी प्लानेट वालानेट पे नहीं बदलेगी। G does not depend on the nature and size of the bodies and nature of the medium between the bodies, मतलब इसका किसी और चीज पर कोई प्रभाव नहीं है। ठीक है, ये यूनिवर्स के लिए सेम है। चलिए, तो यहाँ पे हमारा Newton's law of gravitation complete हो जाता है। बट यहाँ से एक चीज आती है कि यूनिट मास को डिफाइन करो, इससे हम यूनिट मास को डिफाइन कर सकते हैं। कई बार क्वेश्चन आया है एग्जाम में कि डिफाइन यूनिट मास, एक यूनिट मास क्या होता है। ओके, तो कैसे डिफाइन करेंगे? देखिए आपके पास स्केलर फॉर्म में जो फोर्स का फॉर्मूला है F equal to G M one M two upon R square. ठीक है, अब आप एक काम करिए कि आप जो है दो इक्वल मास के ऑब्जेक्ट ले लीजिए, दो इक्वल मास के ऑब्जेक्ट ले लीजिए, means M one equal to M two equal to M, मतलब दोनों के मास सेम है। दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी ले लीजिए, वन मीटर। दोनों के बीच की डिस्टेंस वन मीटर ले लीजिए। और साथ ही खुद से बताइए कि ये जो दोनों मासेस हैं ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। ओके, अट्रैक्शन का निशान ये होता है। कितने अट्रैक्शन से? 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन न्यूटन से ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आइए तो वैल्यू पुट कर दीजिए। फोर्स कितना है? 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन न्यूटन। जी की वैल्यू आप जानते ही हैं 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन होती है। मास पहला वाला कितना है? एम है। दूसरा भी कितना है? एम है। दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है? एक मीटर। तो एक का स्क्वायर भी एक हो जाएगा। देखिए ऐसा करने पर इससे ये क्या हो जाएगा? कैंसिल। और आपके पास में इधर क्या बचेगा? One equal to M square. आप इसको पलट करके लिखें, M square equal to one means M equal to under root one. अब मास कभी निगेटिव तो हो नहीं सकता, तो आंसर एम इक्वल टू कितना आएगा? Plus one. तो यहाँ से वन किलोग्राम मास की डेफिनेशन बन रही है कि वन के जी मास कितना होगा। तो लिखना पड़ेगा unit mass is the mass या one K G mass is the mass which is acting between the two object having mass, uh, which is acting between the two object having same mass okay, place at a 1 metre apart and the force of attraction between them is 6.67 into 10 की पावर माइनस 11 न्यूटन। मतलब यदि दो इक्वल मास हैं, ऐसा हिंदी में बोला जाए तो, अगर दो इक्वल मास है वो एक दूसरे से एक मीटर की दूरी रखे जाने पर अगर 6.67 इंटू 10 की पावर माइनस 11 न्यूटन के फोर्स से एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं तो वो मास क्या होंगे? Unit mass. In that case m equal to 1 K G. तो वो मास जो होंगे वो यूनिट मास होंगे या 1 किलोग्राम के मास होंगे। क्लियर कि not clear? So this is complete about unit mass. तो ये मैंने आपको बता दिया किसके बारे में, यूनिट मास के बारे में। ओके, ये कंप्लीट हो गया यूनिट मास के बारे में कि यूनिट मास क्या होता है। अगर कोई मास जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, है ना, with a force of 6.67 into 10 की पावर माइनस 11 न्यूटन से, और वो एक दूसरे से 1 मीटर की दूरी पर बैठे हुए हैं, सो उन मासेस की वैल्यू क्या होगी, 1 kilogram. Any problem? So this is complete about scalar form, या इसका स्केलर फॉर्म जो है आपका न्यूटन्स लॉ का, ये कंप्लीट हो गया है। अब आइए हम बात करते हैं, हम किसकी बात करते हैं, vector form of gravitation law, Newton's gravitation law. तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे किसकी, वेक्टर फॉर्म की। क्लियर है बेटा? चलिए, तो वेक्टर फॉर्म की बात करने के लिए यहाँ पर हम सीन क्रिएट करते हैं। सबसे पहले मान लीजिए आपके पास में दो एक्सेस हैं और दो एक्सेस में आपके पास में पहली पोजीशन पे आपने मास m1 रख दिया है। मैं यहाँ पे इस कलर को ले लेता हूँ। तो पहली पोजीशन में आपने मास m1 place कर दिया है और m1 की जो पोजीशन है this is given by vector r1, और दूसरी पोजीशन है जिसका पोजीशन है वेक्टर r2 से आप दे सकते हैं इसकी पोजीशन, एंड मास m2 है। क्लियर? सो ये r1 है, ये r2 है। अब यहाँ पे दो वेक्टर आप डिफाइन कर सकते हैं, एक 1 से लेके 2 वेक्टर तो r12 यहाँ जाएगा, और एक 2 से लेके 1 वेक्टर तो r21 यहाँ जाएगा। बोलिए यस कि नो? हम्म। एक वेक्टर r12 और एक वेक्टर r21। यदि इसको मैं सिंपल तरीके से बनाऊं तो देखिए कैसे बन सकता है ये। ये हमारे पास पहला मास m1, ये मेरे पास दूसरा मास m2, m1 का पोजीशन वेक्टर है r1 vector और m2 का पोजीशन वेक्टर है r2 vector. तो यदि मैं यहाँ से यहाँ जाऊँगा तो जो मेरा वेक्टर बनेगा that is equals to R one से लेके टू, और यदि मैं इधर से आऊँगा आऊँगा तो ये वेक्टर बनेगा मेरा are to से लेके वन, अपोजिट साइड में। बोलो बेटा यस की नो? Are to one, दो वेक्टर मेरे सेंस हो रहे हैं यहाँ पे, एक लेफ्ट टू राइट एक राइट टू लेफ्ट। चलिए अब हम देखते हैं। देखिए पहला ऑब्जेक्ट जो m1 है, m1 पर जो वेक्टर फोर्स लगेगा वो अट्रैक्शन लगेगा, सो इधर की ओर लगेगा, और इस फोर्स का नाम कितना होगा? Force on one because of two. So मैं लिखता हूँ formula F one two is equals to G, F one two कितना बनेगा बेटा? G M one M two, M one M two upon R का स्क्वायर। Are क्या है? दोनों की डिस्टेंस है, चाहे आप उसे आर वन टू का मॉड ले लो, चाहे आप उसे are to one का मॉड ले लो, या उसे सिंपली are लिख दो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे आर स्क्वायर लिख रहा हूँ। क्लियर कि not clear? ये भी वेक्टर फॉर्म है। अब मुझे इसमें वेक्टर लेकर के आना है, सॉरी ये स्केलर था, अब मुझे वेक्टर लेके आना है। तो एफ वन टू वेक्टर मैंने लगाया, force on vector one because of vector two, मतलब वन के कारण मास वन पर टू की वजह से लगने वाला फोर्स। देखिएगा यहाँ पे दिमाग लगाना आपको। तो इक्वल्स टू कितना है? G M one M two upon R square तो है, बट अब आपको इसको डायरेक्शन देना है। तो वन से लेके टू की डायरेक्शन क्या है बेटा? वन से लेके टू की डायरेक्ट कंप्लीट डायरेक्शन है आर वन टू। क्लियर है कि नहीं है? बट आपको केवल डायरेक्शन देनी है, तो डायरेक्शन देने के लिए किस चीज़ का यूनिट यूज होता है? यूनिट वेक्टर का। तो आपको केवल इसका छोटा सा हिस्सा ले लेना पड़ेगा, क्योंकि आपने पूरा ले लिया तो मैग्नीट्यूड चेंज हो जाएगा। तो इसका छोटा सा हिस्सा क्या कहलाएगा? R one two cap. So यहाँ पे क्या जाएगा? ये आ जाएगा R one two cap. Clear कि not clear? तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे? मैं लिख सकता हूँ F one two vector sense में क्या हो जाएगा? G M one M two whole divided by, अब इसका भी फायदा ले लो, इसको भी आर वन टू लिख सकते हैं, इंटू are one two का कैप। क्लियर? तो ये हमारा हो गया फोर्स। फोर्स कौन सा था फोर्स भाई साहब? Force on one because of two. तो वन because of to पे जो फोर्स लग रहा है वो कहाँ लग रहा है? वन पर लगने वाला टू की फोर्स की वजह से लग रहा है वन से लेके टू की तरफ। क्लियर?
अब सेकेंड हम निकालते हैं एफ़ टू वन, ठीक है ना। अब मैं सेकेंड जो है एफ़ टू वन आपको निकाल के दिखाता हूँ। सो एफ टू वन सबसे पहले स्केलर फॉर्म में, इसे नंबर वन दे दीजिए सबसे पहली चीज़। F two one equal to वही G M one M two upon R का स्क्वायर, ये तो ठीक है, अभी स्केलर फॉर्म में है। अब वेक्टर फॉर्म लगाता हूँ, F two one vector equal to G M one M two upon R square. अब देखिए टू से लेके वन का जो यूनिट वेक्टर है वो कहाँ जा रहा है, तो टू से लेके वन का वेक्टर जो आ रहा है वो इधर आ रहा है, इधर की तरफ। मतलब सेकेंड वाले मास पे जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो कहाँ लगेगा, इधर की ओर, सेकेंड पर, है। ये क्या है, एफ टू वन है। बोलो बेटा है कि नहीं है? टू पर लगने वाला अट्रैक्शन किसकी तरफ, वन की तरफ, तो ये पीछे की ओर जा रहा है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ इनटू are to one का कैप, क्योंकि यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन मेरे को are to one देनी है, तो इसकी डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर क्या बनेगा बेटा बोलो, are to one cap बनेगा कि नहीं बनेगा? ओके, तो ये हमारा हो गया finally formula F two one is equals to G M one M two upon R square. इसको और ज़्यादा आप सिंप्लीफाई कर सकते हो। हम्म, so F two one equals to G M one M two upon R two one का मॉड, क्योंकि चाहे उसको आप आर स्क्वायर लिखो या are to one का मॉड का स्क्वायर लिख दो, कोई बात दिक्कत नहीं है, R two one cap. Clear? This is equation number two. अब नाउ देखो बेटा, जो आर वन टू हो कैप होगा वो are to one cap का क्या होगा, नेगेटिव, क्योंकि आर वन टू का यूनिट वेक्टर यहाँ जाएगा, are to का पीछे आएगा, तो दोनों के यूनिट वेक्टर एक दूसरे क्या होंगे बेटा, नेगेटिव। क्लियर की not clear? तो मैं यहाँ से यदि मैं लिखा लूँ are to one cap, तो माइनस साइन इधर चला जाएगा, so this will be minus of R one two. बोलो यस की नो? तो F two one equals to, देखना बेटा ध्यान से, G M one M two upon वही आर का स्क्वायर या are to one का स्क्वायर कह लो या आर वन टू का कह लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि तीनों ही डिस्टेंस है। बोलिए यस और no? So R one two का ही कर दो। अब देखिए क्या कर रहे हैं हम, are to one cap की जगह negative of R one two cap लिख सकते कि नहीं लिख सकते?
अब यदि यहाँ से F two one equals to minus sign common लीजिए तो minus G M one M two upon R one two के मॉड का स्क्वायर और माइनस साइन बाहर है और ये क्या है? आर वन टू का कैप है कि नहीं है? तो F two one is equals to ये वेक्टर भी चलेगा क्योंकि सारा वेक्टर ही चल रहा है अभी। तो F two one is equals to negative of F one two क्योंकि ध्यान से देख लीजिए ये एफ़ वन टू है पूरा का पूरा, देख लीजिए F one two equal to G M one M two upon R R one two R one two cap है कि नहीं है? यस। सो ये क्या हमने डिराइव कर दिया कि ये न्यूटन्स थर्ड लॉ को फॉलो करता है। वेक्टर फॉर्म तो यहीं पर बन गया था जब नंबर वन और नंबर टू हमने डिराइव कर दिया था, सो यहीं पर वेक्टर फॉर्म बन गया था। उसके आगे हमने ये देखिए ये वेक्टर फॉर्म था। क्लियर है? हम्म, ठीक है, यस। तो यहाँ पे दोनों फोर्स आ चुके हैं, एक एफ वन टू और एक F two one. Clear? Okay, अब देखिए पढ़ते हैं ग्रेविटेशन फोर्स के बारे में कुछ important line. Gravitation force are central forces as they act along the line joining the centre of the bodies. Doesn't matter आपकी बॉडी कितनी बड़ी है, जो फोर्स एक्ट होगा वो सेंटर टू सेंटर लगेगा। क्लियर कि not clear? That's why this type of force is called central force. क्या बोलते हैं बेटा इसको? Central force. Done, first point. Second point, the gravitation forces are conservative forces, so work done by the gravitational force does not depend upon the path. आपको याद होगा ये हमने क्वेश्चन आपको वर्क पावर एनर्जी में कराया था, है ना, कि आप किसी भी रास्ते से एक ब्लॉक को ले जाएँ, चाहे आप सीधे ऊपर ले जाएँ तो भी आपको वर्क करना कितना पड़ेगा, एम जी एच। चाहे आप इसको ब्लॉक को यहाँ से उठा के यहाँ, फिर यहाँ और फिर इसके बाद सीधे ऊपर ले जाएँ तो भी आपको एम जी एच ही काम करना पड़ेगा। क्लियर कि not clear? और चाहे आप इसको तीन रास्ते से ले जाएँ, यहाँ, फिर यहाँ और फिर यहाँ ले जाएँगे आप, तब भी आपका वर्क कितना होगा, एम जी एच। मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स जो है उसके अंतर्गत, उसके इम्पैक्ट में करा जाने वाला काम, वो जो होता है काम होता है डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, रास्ते पर डिपेंड नहीं करता। तो ग्रेविटेशनल फोर्स कौन सा फोर्स हो गया, कंजर्वेटिव फोर्स। कौन सा फोर्स हो गया, कंजर्वेटिव फोर्स, ठीक है ना। तो कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर किया गया काम जो होता है वो पाथ पर डिपेंड नहीं करता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है। क्लियर कि not clear? अब चलिए देखिए, अगला टॉपिक है जिसको आप बोलते हैं सुपरपोजिशन ऑफ फोर्सेस। हेडिंग है सुपरपोजिशन ऑफ फोर्सेस। समझिए क्या है सुपरपोजिशन ऑफ फोर्सेस। तो सुपरपोजिशन ऑफ फोर्सेस का मतलब क्या है समझिए। ये देखिए एक ब्लॉक है जिसका मास है m और अलग-अलग ब्लॉक है यहाँ पे। ये m1 है, ये m2 है और ये m3 है। ऐसे बहुत सारे ब्लॉक हैं। सपोज यहाँ पे mn बैठा हुआ है। अब यदि देखा जाए तो इस पर ये क्या लगाया गया बेटा? अट्रैक्शन। हम्म, मैं ब्लॉक एन पे लगने वाले फोर्सेस की बात कर रहा हूँ, इस चीज को ध्यान रखिएगा। वो कितना लगा रहा है उससे मतलब नहीं मुझे, क्योंकि इस पे कितना लगेगा बेटा, ये पहला फोर्स लगेगा अट्रैक्शन। बोलिए suppose it is F one, clear है कि नहीं है? दूसरा इस पर कितना फोर्स लगेगा इधर की ओर एफ टू, ठीक है ना, ये खींचेगा इसको, अट्रैक्ट करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? तीसरा फोर्स जो है ये बॉडी इस पे लगाएगी F three, similarly nth force body इस पे लगेगी एम एफ एन। ओके, तो आप देख रहे हैं कि एक ही बॉडी पर कई सारे फोर्सेस लग रहे हैं। बोलिए लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं? तो सुपरपोजिशन का प्रिंसिपल कहता है कि जो नेट फोर्स होगा किसी बॉडी पर वो सारे वेक्टर फोर्सेस का इंडिविजुअल सम होगा। So you can write it F one vector plus F two vector plus F three vector plus dot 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 plus F N vector. Okay, the total force is sum of vector sum of all individual forces acting on that body. Clear हुआ कि नहीं हुआ? हम्म, तो ये हो गया हमारे पास। सो मैं पढ़ता हूँ। The total gravitational force on one particle due to number of another particles is the resultant of forces of attraction exerted on the given particle due to individual forces. So F equal to vector F1 plus vector F2 plus vector Fn dot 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 Fn. So hence it follows the principle of superposition. इसी को principle of superposition बोलते हैं, ठीक है? Any problem?
हम्म, अब बात करते हैं, अगला टॉपिक है हमारा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। चलिए, इसी का नाम है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, इसी का नाम है acceleration due to gravity. So topic है हमारा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। अभी आएगा। देखिए बेटा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कह लीजिए या एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कह लीजिए, इनके लिए एक ही टर्म है स्मॉल जी। ठीक है, याद रखिएगा जब भी वर्ड ग्रेविटी आता है, ग्रेविटी का मतलब होता है अर्थ के लिए। किसके लिए बेटा? अर्थ के लिए। हाँ, ग्रेविटी वर्ड अर्थ के लिए स्पेसिफाइड कर दिया गया है। ग्रेविटेशनल वर्ड अर्थ के लिए स्पेसिफाइड नहीं है, मगर ग्रेविटी वर्ड, वर्ड जो है अर्थ के लिए स्पेसिफाइड है। क्लियर कि not clear? अब देखिए क्या होता है, है तो एक प्रकार का एक्सेलरेशन, तो लॉजिकली इसको कैसे डिराइव करेंगे? ये मान लीजिए ये अर्थ का क्रस्ट है और इसके ऊपर कोई स्मॉल एम मास की बॉडी रखी हुई है, तो स्मॉल एम मास की बॉडी इसको एक निश्चित एक्सेलरेशन ए से खींचती है, और यहाँ पर क्योंकि ये काम अर्थ कर रही है इसलिए एक ही जगह जी इसको नाम दे दिया गया है कि कंफ्यूजन ना हो। बोलो क्लियर कि not clear? अब अर्थ जिस बॉडी को खींचेगी, किस वजह से खींचेगी? क्योंकि उसके सेंटर पे अर्थ का मास लोकेटेड है एम ई। ओके, अब यदि मैं पूछूँ आपसे कि अर्थ का इस बॉडी के साथ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना होगा, तो force of attraction F equal to capital G, बड़ा वाला मास स्मॉल एम ई, छोटा वाला mass small M upon radius of earth का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो दूरी होगी सेंटर तक की, that is equals to R earth. Clear कि not clear? Okay, ये हो दिया नंबर वन। अब बाई न्यूटन्स लॉ, न्यूटन ये कहते हैं कि अगर आपके पास कोई एम मास की बॉडी है और उस पर कोई एक्सेलरेशन ए काम कर रहा है तो उस बॉडी पर लगने वाला फोर्स होता है F equal to M A. फिलहाल यहाँ पे F equal to M A की जगह जी लग रहा है। क्लियर कि not clear? तो यहाँ पे F equal to M G equation number two, क्योंकि ए की जगह हमने जी मान रखा है। क्लियर कि not clear?
अब मैं दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर देता हूँ, क्योंकि ये भी ग्रेविटेशनल फोर्स है एक तरीके से और ये तो ग्रेविटेशनल फोर्स है ही, बोलिए ऐसा नो, क्योंकि ये न्यूटन के फॉर्म में है और ये न्यूटन्स ग्रेविटेशन लॉ की फॉर्म में है। तो क्या मैं दोनों के एफ, एफ जी को इक्वल कर सकता हूँ? So you can say M G equal to capital G mass of earth, mass of the body upon radius of earth का स्क्वायर। एम से एम क्या हो जाएगा बेटा? Cancel. So G equals to capital G mass of earth upon radius of earth का स्क्वायर। Any problem? तो ये हो गई हमारे पास में ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन का डेफिनेशन। ओके, कहाँ पर है बेटा? अर्थ के सरफेस पर, क्योंकि यहाँ पर जो हमने बॉडी ली है that body lies upon the surface of earth. Clear कि not clear? हाँ बेटा, अभी मैंने अर्थ लिया है ना, ऊपर जाएगी तो आर ई प्लस एच हो जाएगा। ओके ओके, चलिए देखते हैं। तो आर ई प्लस एच भी बनेगा। अभी आपने बॉडी कहाँ पे ली है? अर्थ पे, सरफेस पे। यस, अगर if the body, इसमें केस बना देता हूँ, केस फर्स्ट। अब देखिए, अगर बॉडी जो है रेडियस ऑफ अर्थ से एच हाइट पर ऊपर है, सपोज एच हाइट पर ये बॉडी क्या है, ऊपर बैठी हुई है, तो जी कितना हो जाएगा? जी इक्वल्स टू वही capital G mass of earth upon, पहले क्या आ रहा था यहाँ पे, आर ई आ रहा था, अब यहाँ पे आ जाएगा, कितना आ जाएगा बेटा, आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। क्लियर? क्योंकि अब यहाँ पे जो इफेक्टिव डिस्टेंस है बेटा वो कितनी बन जाएगी यहाँ पे, small R, and small R equal to R E plus H. Okay कि नॉट ओके? कोई प्रॉब्लम? सो ये हो गया आपके पास में G equals to G, actually इसको जी नहीं बोलना चाहिए, इसको जी एट हाइट एच बोलना चाहिए। क्लियर बेटा? हेलो, तो G at height H equal to G M E upon R E plus H का होल स्क्वायर। क्लियर कि not clear? चलिए हम वापस अपनी बात पर आते हैं, हम वापस अपनी बात पर आते हैं। जो हमने देखा कि सरफेस पर जी की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है, G M E upon R E का होल स्क्वायर। क्लियर? तो यदि मैं रिलेशनशिप देखूँ तो सरफेस पर जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है वो किसके है, मास ऑफ अर्थ के प्रोपोर्शनल है। यस, मतलब यदि रेडियस को कांस्टेंट करके, है ना, अब यहाँ पे मास ऑफ अर्थ बदल रही है, मतलब keeping, keeping R E constant, अगर रेडियस ऑफ कांस्टेंट करके अगर मैं अर्थ का मास बढ़ाता जाऊँगा तो क्या हो जाएगा बेटा? ग्रेविटेशनल बढ़ता जाएगा। ओके, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बढ़ता जाएगा। दूसरा, G is inversely proportional to R E का स्क्वायर। मतलब यदि अर्थ की रेडियस बढ़ेगी, अगर अर्थ की रेडियस बढ़ेगी तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा बेटा? डिक्रीज हो जाएगा। क्लियर हो गया? अगर आर ई बढ़ेगा, रेडियस ऑफ अर्थ बढ़ेगी, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। क्लियर? चलिए इसी चीज को लेकर के हम अर्थ के शेप की बात कर लेते हैं। ये देखिए हमारा अर्थ जो है समहाउ एक ओवल शेप में है या एक एलिप्टिकल शेप में है। कहते भी हैं कि पृथ्वी जो है थोड़ी सी चपटी है। क्लियर कि not clear? ये देखिए, तो यहाँ पर ये जो रीजन है अर्थ का सबसे फैला हुआ, इसे आप बोलते हैं इक्वेटर। क्या बोलते हैं बेटा? इक्वेटर। और ये जो लाइन है इसे बोलते हैं आप पोल। यहाँ पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पे साउथ पोल है। क्लियर बेटा? ये इक्वेटर है और ऊपर हेमिस्फीयर है। आधा वाला हेमिस्फीयर ऊपर का नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहलाता है, नीचे वाला साउदर्न हेमिस्फीयर। क्लियर कि not clear? चलिए, तो ये इक्वेटर हो गए। अब आप देखिए, एक तरीके से अर्थ जब बनी थी वो मोल्टन फॉर्म में बनी थी और मोल्टन फॉर्म में घूम रही थी, तो हुआ क्या था, पहले तो थी गोल, मगर धीरे धीरे यहाँ मोल्टन इसका मटेरियल किनारे पे जमा हो गया और ये इस तरीके से चपटी हो गई। बोले यस और नो? तो यदि देखा जाए तो इसकी दो रेडियस बन गई, एक रेडियस ऑफ इक्वेटर और एक रेडियस ऑफ पोल। क्लियर कि not clear? जहाँ पे रेडियस ऑफ इक्वेटर बड़ी है और रेडियस ऑफ पोल छोटी है। बोलिए यस कि नो? अब आपने पढ़ा है जी की value equal to capital G M E upon radius का स्क्वायर। ओके, हम्म, तो रेडियस का स्क्वायर। तो यहाँ पे हमारे पास में दो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बन जाएँगे, एक G pole equal to G M E upon radius of pole का स्क्वायर। बोलिए यस कि नो? अगर मैं इक्वेटर की बात करूँ तो G at equator equal to G M E upon radius of equator का होल स्क्वायर। क्लियर कि not clear? अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि पोल की रेडियस कम है और इक्वेटर की रेडियस क्या है, ज़्यादा। अब पोल की रेडियस कम है और इक्वेटर की रेडियस ज़्यादा है, और रेडियस बढ़ने से जी का मान क्या होता है, कम होता है। तो जी पोल जो हो जाएगा वो बड़ा हो जाएगा और जी इक्वेटर क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। क्लियर?
तो अगर आप इक्वेटर से लेके पोल की तरफ चढ़ेंगे, अगर आप इक्वेटर पे हैं और अगर यदि आप पोल की तरफ जाएँगे तो आपका जी क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है ना। तो यदि कोई आप हाथ में कोई चीज़ लेके आ रहे हैं तो जी इंक्रीज होने से ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बढ़ेगा, और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बढ़ेगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो वो चीज़ आपको भारी लगेगी, समझ गए ना। मतलब इक्वेटर से चले थे तो वो हल्की लगेगी, और जब यहाँ पहुँचने लगोगे धीरे धीरे तो वो क्या होती जाएगी, भारी हो जाएगी, क्योंकि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बढ़ रहा है। क्लियर कि not clear? सो ये था हमारा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जिसका डेरिवेशन हमने कर दिया आपके सामने, capital G M upon R square. Okay, yes, एक बार पढ़ देते हैं इसको। What is acceleration due to gravity? The force of attraction exerted by the earth. मैंने बताया था कि अर्थ के लिए आपको वर्ड यूज करना है ग्रेविटी। अर्थ जो फोर्स लगाती है इसको हम बोलते हैं क्या, gravity. Clear? So the acceleration produced in the motion of a body under the effect of gravity is called acceleration due to gravity. किसी बॉडी में ग्रेविटी के कारण जो एक्सेलरेशन आता है अर्थ के कारण, उसको आप एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलते हैं, इसे जी से डिनोट करते हैं। If a body of mass m lying on the surface of earth, तो देखिए इस पर लगने वाला gravitational force G capital M small m upon R का square, because R radius of earth है, where m is the mass of the earth and r is the radius of earth respectively. Clear कि not clear बेटा? If g is the acceleration due to gravity, then force on the body due to earth is given by F equal to mg, because force equal to mass into acceleration. Clear कि not clear? तो दोनों फोर्स एक ही है, कोई अलग-अलग तो है नहीं, बस इनके देखने के तरीके अलग-अलग हैं। एक न्यूटन की भाषा में है, एक ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की भाषा में है। Clear? So M G equal to क्या हो जाएगा, G M M upon R square. M से एम कैंसिल हो गया तो जी की वैल्यू आ गई capital G M upon R square. Okay, so ये हो गया अपने पास में फॉर्मूला जो हमने देखा कि सरफेस पर जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है, जी सरफेस पर होता है, capital G mass of earth upon R का square. R means radius of earth. Clear कि not clear? Now you know कि अर्थ की डेंसिटी इक्वल टू होगा अर्थ का मास अपॉन अर्थ का वॉल्यूम। क्लियर कि not clear?
अर्थ की डेंसिटी मान लीजिए आपके पास में रो है, तो rho equal to mass of earth upon volume. Volume कितना होता है? Four by three pi R का क्यूब। आर क्यों ले लिया? क्योंकि अर्थ को हमने गोलाकार माना है, स्फेरिकल माना है। तो यहाँ से मास ऑफ अर्थ कितना हो जाएगा? Rho times four by three pi R cube. Clear कि not clear? तो यदि मैं यहाँ वैल्यू पुट कर दूं तो G equals to capital G की जगह कैपिटल जी और एम ई की जगह फोर बाई थ्री पाई भी है, रो भी है, आर क्यूब भी है, और नीचे क्या है बेटा? नीचे है आर का स्क्वायर। क्लियर कि not clear? हम्म, तो four by three pi G rho, अब देखिए दो आर नीचे हैं, एक तीन आर ऊपर है, तो कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा आर। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो gravitational acceleration in the terms of density, in the terms of density equal to four by three pi G rho R. Clear? तो फोर बाई थ्री पाई भी है, जी भी है, रो भी है, आर भी है। ये किस पे डिपेंड करता है बेटा? डेंसिटी पे। हम्म, ये डेंसिटी के टर्म्स में है, where rho is the density of earth. Clear बेटा? Yes, next note, acceleration due to gravity is a vector quantity, is a vector quantity and its direction is always towards the center of the planet. याद रखिएगा कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एक वेक्टर क्वांटिटी है because it is acceleration, और ये हमेशा कहाँ एक्ट करेगा? Toward the centre of the planet. Clear कि not clear? हम्म। अब दूसरी चीज, अग-, अगला क्या बताया? The acceleration due to gravity is independent of mass, shape and size of the body. जिस बॉडी को आप रखते हो उसके ऊपर उससे कोई वास्ता नहीं है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का, क्योंकि फॉर्मूले में केवल आपके पास में capital G M E upon R का स्क्वायर आता है, कहीं पे भी बॉडी के मास का जिक्र नहीं है। और बॉडी तो वैसे ही मास कैंसिल हो गया था, याद करिए आप, जब आपने इक्वल इक्वल किया था तो दोनों का मास क्या हो गया था? कैंसिल। क्लियर है बेटा? मतलब मास कहीं पे भी डिपेंड नहीं करा पाएगा। The acceleration due to gravity is independent of the mass, shape and size of the body. मतलब रखी गई बॉडी के किसी भी एंगल से मतलब नहीं है, ये केवल किस पे डिपेंड करती है? मास पे, रेडियस पे, डेंसिटी पे। मगर किस चीज की? प्लानेट की। कि प्लानेट का मास क्या है, प्लानेट की रेडियस क्या है, प्लानेट की डेंसिटी क्या है। क्लियर कि not clear?
चलिए अब नेक्स्ट दो डेरिवेशन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, variation of gravitational acceleration. Gravitational acceleration में किस तरीके का बदलाव आता है, आइए देखते हैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन में किस तरीके का बदलाव आता है। फर्स्ट है ना, पहला है अगर हम हाइट में जाते हैं due to an altitude, due to altitude, अगर हम ऊंचाई में जाते हैं तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन में किस तरीके का बदलाव आएगा। मान लीजिए ये आपके पास सरफेस है अर्थ की, अर्थ की रेडियस है आर, तो आपके पास शुरुआती फार्मूला क्या पढ़ा हमने, capital G equal to, sorry small G equal to, लिख रहा हूँ स्मॉल, बोल रहा हूँ capital, small G equal to capital G mass of earth upon R का स्क्वायर, आर यानी कि रेडियस ऑफ अर्थ। बोलिए क्लियर है कि नहीं है? आप इसे चाहे तो आर ही कर सकते हैं, वैसे मत करो। चलो अब देखते हैं सेकंड केस। अगर आप यहाँ पर एच हाइट ऊपर चले जाते हैं, ठीक है ना, एच हाइट ऊपर चले जाते हैं, तो अब देखिए जो आपकी रेडियस बनेगी वो कितनी बन जाएगी, आर प्लस एच। सेंटर से जो डिस्टेंस हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी बेटा, R plus H. So G dash नया वाला मान लीजिए इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन कितना है, जी डैश, क्योंकि ऊपर जाने में हो सकता है कुछ चेंज हो जाए, तो G dash equals to capital G M E R plus H का होल स्क्वायर। बोलिए क्लियर कि not clear? Relation number one, relation number two, एक सरफेस पे है और एक हाइट में जाने के बाद दोनों को डिवाइड कर दीजिए, G upon G dash equal to G कितना था, capital G M upon R square, G dash कितना है, capital G M mass of earth, mass of earth upon R plus H का whole square. G M A से जी एम ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया, क्या बन गया ऊपर, आर प्लस एच का square upon R square. Clear? तो इसको मैं लिख सकता हूँ G upon G dash equals to R plus H R plus H by R का होल स्क्वायर। बोलो क्लियर कि not clear? Okay ठीक है, तो यहाँ से मैं इसको लिख सकता हूँ G dash upon G equals to, एक मिनट बेटा, हम्म, एक मिनट, इसको ऐसे ही नहीं, एक मिनट एक मिनट करा देता हूँ। तो G dash upon G G upon G dash equals to बेटा आर आर को डिवाइड कर दोगे तो, तो one plus H by R का होल स्क्वायर। क्लियर की not clear? Clear की not clear? तो जी अपॉन जी डैश एक बार फिर से लिख देता हूँ, G upon G dash equals to one plus H by R का होल स्क्वायर। तो यहाँ से जी डैश ऊपर चला जाएगा तो ये बन जाएगा G one plus H by R का होल स्क्वायर। क्लियर की not clear? Now this will be G bracket में one plus H by R whole to the power minus two, this is equals to G dash. Clear? अब एक बाइनोमियल थ्योरम होती है, अगर वन प्लस एक्स की पावर माइनस एन हो तो ये टूट जाता है, माइनस एन अंदर आ जाता है और ये बन जाता है one minus N X. Clear? हम्म, अगर ये एक्स बहुत स्मॉल हो तो यहाँ भी एक्स की जगह कौन है, एच अपॉन आर, और एच यानी कि छोटी सी हाइट, are यानी रेडियस ऑफ अर्थ, तो ये वन से बहुत छोटा आएगा। अब जब ये वन से बहुत छोटा आएगा तो अपन क्या लगा सकते हैं, using binomial theorem, using binomial theorem. तो बाइनोमियल थ्योरम का यूज करके हम कह सकते हैं जी डैश इक्वल टू कितना था, G one plus H by R की होल पावर माइनस टू था, तो बेटा ये माइनस टू अंदर घुस जाएगा, तो this is equals to G one minus two H by R. Clear बेटा? So G dash equals to G bracket में one minus two H by R. Okay, तो ये है variation of gravitational acceleration with respect to height. तो आप देख रहे हैं कि हाइट में जाने पर क्या हो रहा है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू कम हो रही है क्योंकि माइनस है। बोलिए यस कि नो? हम्म, तो कितना आ गया, ये देखिए G dash equal to G one minus two H by R, जैसा मैंने कराया बिल्कुल वही है। क्लियर कि not clear? Okay, one minus two H by R. ये देखिए, याद रखिएगा कि ये जो फॉर्मूला है ये छोटे डिस्टेंस के लिए वैलिड है, एच के लिए छोटा डिस्टेंस, कोई बहुत ज़्यादा दूर के लिए नहीं कि आप 1500 किलोमीटर चले जाओ, क्योंकि बाइनोमियल थ्योरम में हम जो एलिमिनेट करते हैं वो उसी के लिए करते हैं कि एच अपॉन आर की वैल्यू बहुत कम हो, एक से बहुत कम आए। और ये तब आ सकती है जब एच जो है आर से सिग्निफिकेंटली यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में कम होगा। तो सवाल उठता है कि सर एच आर का कितना होना चाहिए, कितना कम होना चाहिए, तो आंसर है लगभग पाँच परसेंट।
तो भैया चौंसठ सौ किलोमीटर का पाँच परसेंट कितना होगा बेटा? तीन सौ बीस किलोमीटर। क्लियर? तो यदि 320 किलोमीटर तक आपका आप निकाल रहे हैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन इस हाइट तक, तब तक तो आप ये फॉर्मूला लगाइए, ये वाला अप्रोक्सीमेशन वाला, G dash equal to G one minus two H by R. Clear कि not clear? But यदि आप 320 किलोमीटर से ज़्यादा ले रहे हैं, जैसे कि हज़ार किलोमीटर, तब आप ये फॉर्मूला मत लगाइए, तब आप ये नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि ये फॉर्मूले में आपने अप्रोक्सीमेट किया है, बाइनोमियल थ्योरम लगाई है। तब आपको मेन फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगा कि G at height H equal to capital G capital M upon जो एक्चुअल डिस्टेंस है आर प्लस एच का होल स्क्वायर। क्लियर? चलिए, तो ये हो गया हमारा derivation variation of gravitational acceleration with height. अब अगले डेरिवेशन में कर रहे हैं variation of gravitational acceleration with depth. हम अब जाएँगे डेप्थ में, यानी कि गहराई में। अब हम गहराई में जाएँगे और देखेंगे कि गहराई में जाने में क्या होता है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं अगला, due to depth inside the earth. मतलब अब अर्थ के अंदर हम जा रहे हैं और हम देखेंगे कि गहराई में जाने पर क्या वेरिएशन आएगा, ठीक है ना। तो हम अर्थ पे जा रहे हैं इनसाइड the earth और देखेंगे अर्थ की गहराई में जाने पे क्या वेरिएशन आएगा। तो ये मेरी अर्थ है, इस अर्थ की कंप्लीट रेडियस है आर, जिसको आप आर को आर ई भी लिखते हो, बट मैंने यहाँ आर ले रखा है। ओके, तो यदि मैं इनिशियली बात करूँ कि अर्थ की ग्रेविटेशन इसके सरफेस पे क्या होगी, so I can say G equal to four by three pi rho G R, capital R. ये वाला फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, याद आ गया? Four by three pi rho G R किससे डेवलप हुआ था ये आपको याद होगा, G equal to capital G M upon R square से मास का फॉर्मूला लग दिया था, याद है? अब देखिए अब आपने क्या किया, इसको नंबर वन दे दो। अब आप अर्थ के अंदर डी गहराई तक चले गए हैं, मतलब डी डेप्थ तक होल करके, ये देखिए आपने ड्रिल करा और आपने डी गहराई तक चले गए हैं। बोलिए क्लियर कि not clear?
डेंसिटी तो अर्थ की यूनिफॉर्म ही मान के चलते हैं, तो अब जो नई रेडियस बन गई है वो क्या बन चुकी है, आर माइनस डी। बनी कि नहीं बनी? तो जो नया वाला ग्रेविटेशन कांस्टेंट निकलेगा, no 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 no, gravitational acceleration, वो क्या होगा, four by three pi pi रहेगा, रो रो रहेगा, जी भी जी रहेगा, बट are की जगह हो जाएगा आर माइनस डी। बोलिए इसकी नो, क्योंकि इफेक्टिव रेडियस अब आपकी नई वाली अर्थ की आर माइनस डी है, पहले आर थी, अब आपकी अर्थ छोटी हो चुकी है आर माइनस डी रेडियस की। This is equation number two. अगर आप सेकेंड में फर्स्ट को डिवाइड कर दें तो फिर मौजा ही मौजा। देखिए जी डैश अपॉन जी, अरे वो डिफरेंट मेथड छोड़ो, ये सबसे बेस्ट मेथड है, आप उससे भी अच्छी मेथड है जो मैंने बताया आपको। देखिए क्या हो जाएगा, four by three pi rho g R minus D divided by four by three pi rho g और यहाँ पे क्या है आर। इससे ये पूरा का पूरा क्या हो गया बेटा, कैंसिल हो गया। तो बच क्या गया, G dash upon G equals to R minus D by R. Clear बेटा? सो इसको लिख सकता हूं मैं G dash by G equals to R में आर गए one minus D by R. So कितना हो गया, G dash equals to G dash equals to G ऊपर चला जाएगा one minus depth upon R. Clear की नॉट क्लियर? ओके, अगर आपने इस फॉर्मूले को एच के टर्म्स में पढ़ा है किसी बुक में तो ये आपको ऐसा दिखा होगा, G dash equal to G one minus H by R. अगर आप एच डेप्थ तक गए हैं, मगर मेरे हिसाब से डेप्थ को डी कहना सही है तो मैं तो डी लिख देता हूं, मगर किसी किसी बुक्स में डेप्थ को भी एच बोल रखा है, तो आप one minus H by R. Clear की नॉट क्लियर? अब आप दोनों चीजें देखिए, डेप्थ में ये हो रहा है और हाइट में ये हो रहा है, तो मैं दोनों फॉर्मूले लिख रहा हूं। देखिए एच हाइट ऊपर जाने पर आपने फार्मूला क्या पढ़ा, G one minus two H by R. Clear की नॉट क्लियर? और डेप्थ में जाने पर आपने फॉर्मूला क्या पढ़ा, G D equals to G one minus, अगर आप एच गहराई पे गए हैं, मैं रिलेट करने के लिए गहराई को एच मान रहा हूं, आप रिलेट कर पाए तो ज्यादा जोर से देखिए कहां पर वेरिएशन आ रहा है, ऊपर जाने पर या नीचे आने पर।
बिल्कुल गलत कह रहे हैं आप। ऊपर आने पर टू एच बाई are से वेरी हो रहा है और नीचे आने पर एच बाई are से, तो ज़्यादा वेरिएशन ऊपर जाने पर है, क्योंकि यहाँ पे टू बैठा हुआ है। ये देखिए ज़्यादा जोर से कम कहाँ हो रहा है? ऊपर जाने पर। हाँ, मतलब कमी कहाँ पे जोर से हो रही है ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन में? ऊपर जाने पर, ठीक है ना। तो यदि कोई आपसे पूछे कि आप 15 किलोमीटर ऊपर गए हैं और 15 किलोमीटर आप नीचे गए हैं अर्थ के, तो बताइए ज़्यादा कमी कहाँ होगी ग्रेविटेशन में? हाँ, तो ऊपर का जो ग्रेविटेशन होगा वो कम होगा। ये फर्स्ट केस है, ये सेकंड केस है। तो ऊपर का ग्रेविटेशन जो होगा कम होगा और नीचे का कंपेरेटिवली क्या होगा? ज़्यादा। क्लियर कि not clear? चलिए एक टॉपिक इससे और बनता है कि अर्थ के सेंटर पे ग्रेविटेशन कितना होगा। तो अभी अभी आपने डिराइव किया है G at depth D equal to small g one minus D by R. बोलिए क्लियर कि not clear? अब क्या सीन चल रहा है कि आप खुदाई करते करते अर्थ के सेंटर पे चले जाएँ, मतलब आपने जो डेप्थ है वो रेडियस के बराबर खोद डाली। बोलिए यस कि नो? तो जी आप कहाँ पे आ चुके हैं? सेंटर पे आ चुके हैं। अगर जैसे डी आप आर के बराबर कर दोगे तो आप कहाँ पे पहुँच जाओगे? सेंटर पे। बोलिए यस कि नो? तो जी वन माइनस डेप्थ भी आर है, ओरिजिनल रेडियस भी आर है, आर से आर कैंसिल वन टाइम, तो G at the centre of earth equal to G one minus one. बोलिए जी इंटू जीरो, बोलिए आंसर कितना आएगा? जीरो। क्लियर कि not clear? समझ में आ गया? मतलब अर्थ के सेंटर पर जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है वो कितना होता है बेटा? जीरो होता है। Any problem? So the gravitational acceleration at the centre of earth equal to zero. Clear? Yes. तो ये देखिए जी की वैल्यू आ चुकी है और लिखा हुआ है the the value of g decreases on going below the surface of earth at a center d equal to r and g dash equal to 0. Clear? So the acceleration due to gravity become zero at the center of earth. समझ में आ गया? मतलब बंदा टोटली वेटलेस हो जाएगा यहाँ पे सेंटर पे। क्लियर? अगला क्या कह रहा है, वही जो बात मैंने करी कि the rate of decrease of gravity outside the earth if h is greater than r is double that of the inside the earth. मतलब डिक्रीज की रेट ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि अगर आप बाहर देखेंगे तो g dash equal to g one minus two h by r होता है कि नहीं होता?
और अंदर देखेंगे तो G dash equal to G one minus H by R होता है कि नहीं होता? तो यहाँ डबल रेट से चेंज हो रहा है और यहाँ सिंगल रेट से, हाँ कि ना? तो इसलिए यहाँ पर डिक्रीज तेजी तेजी से होगा। क्लियर है बेटा? यहाँ पर जो डिक्रीज होगा वो तेजी से होगा, दो गुने रफ्तार से होगा, और नीचे जाने पे ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन धीरे से चेंज होता है। एनी प्रॉब्लम? चलिए, तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है चेंज ऑफ ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन। ठीक है, एक छोटा सा कंपैरिजन खत्म करते हैं इसको करने के बाद आज का lecture. Comparison between mass and weight. तो मास आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था, the total amount of matter contained by the body, किसी बॉडी के अंदर कितना कितना मैटर है उसको बोलते हैं, this is called mass, amount of matter, quantity of matter. दूसरा वेट क्या होता है? किसी गिवन मास को कोई प्लानेट या कोई ऑब्जेक्ट किस फोर्स से खींचता है, समझ गए? Under the action of gravitational acceleration. So it is the attractive force exerted by earth, क्योंकि हम वेट अर्थ में निकालते हैं तो हम अर्थ की बात करेंगे कि अर्थ कितनी जोर से किसी बॉडी को खींचती है, this is called weight. Mass कभी चेंज नहीं होता है, आप किसी भी चीज को ले जाइए कहीं पर भी, उसका मास चेंज नहीं होता है और वो वैल्यू ऑफ जी पे डिपेंड नहीं करता है, मगर वेट किस पे डिपेंड करता है बेटा? जी पे। क्लियर? क्योंकि वेट का फॉर्मूला कितना होता है? एम जी। आपका वेट अर्थ में ज़्यादा होगा क्योंकि अर्थ में ग्रेविटी जी है, मगर आपका वेट मून में कम होगा क्योंकि मून की ग्रेविटी जी बाई सिक्स है, मतलब आपका वेट छः पार्ट कम हो जाएगा। क्लियर कि not clear? Its value can never be zero. जी हाँ, mass can neither be created nor be destroyed, इसलिए इसकी वैल्यू कभी जीरो नहीं होती है। Okay, its value can never be zero for a material particle, कभी भी वैल्यू जीरो नहीं होती है, मगर इसकी वैल्यू जीरो हो सकती है। फोर्स की वैल्यू क्या हो सकती है? जीरो। दो तरीके से, या तो बैलेंस फोर्स लग जाए, या आप अर्थ पे हैं बट ऑब्जेक्ट को आपने किस पे ले रखा है? इन्फिनिटी पे, तो अर्थ इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट पर कोई फोर्स नहीं लगाएगी। क्लियर कि not clear? Mass scalar quantity है, कोई डायरेक्शन नहीं होती। इस वेट कौन सी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी, क्योंकि वेट ऑलवेज कहाँ एक्ट करता है बेटा? डाउनवर्ड। यस और नो? मास की यूनिट किलोग्राम है और इसकी यूनिट क्या है? न्यूटन, वेट की। क्लियर कि not clear? Okay, so this is done.